Hello guys, welcome to my channel learn on tips. This is Kamini Saini और आज का मेरा टॉपिक है ऑर्गेनाइजेशन चार्ट। आज हम देखेंगे कि ऑर्गेनाइजेशन चार्ट क्या होता है, ये किस लिए ज़रूरी होता है कंपनी के अंदर, इसकी एडवांटेजेस क्या क्या है और इसके लिमिटेशन क्या होते हैं। तो बेसिकली ये जो टॉपिक है मेरा प्रिंसिपल ऑफ management के ऑर्गेनाइजिंग से लिया गया है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं जल्दी से। डेफिनेशन देख लेते हैं पहले इसकी। An organization chart is a vital tool for providing information about organization relationship. It is a, uh, diagram that visually convey a company's internal structure by detailing the roles, responsibility and relationship between individuals within an entity. तो ये एक इसकी छोटी सी डेफिनेशन थी। अब इसको समझ लेते हैं कि क्या होता है। ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट क्या होता है? एक डायग्राम होता है जो कि एक्सेल या वर्ड में मेंटेन किया जाता है कंपनी के अंदर, ये पता लगाने के लिए कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो स्टाफ, जो एम्प्लॉयज़ वर्किंग है, उनकी आपस में रिलेशनशिप कैसी है, ठीक है। और उन इसमें क्या होता है, इंफॉर्मेशन का जो इनफ्लो और आउटफ्लो होता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि कंपनी के अंदर कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ वर्किंग है, उनकी प्रोफाइल या पोजीशन क्या है, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, जो रोल्स है या ड्यूटीज़ है वो क्या-क्या है, कौन किस डिपार्टमेंट को या किन फंक्शन का इंचार्ज है या किस डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, ठीक है ना, कौन किस डिपार्टमेंट को हैंडल करता है। तो ये सारी चीज़ें जो है ऑर्गेनाइजेशन चार्ट के अंदर पता चलती है। ये ऑर्गेनाइजेशन जो चार्ट होता है वो तीन तरीके का हो सकता है। First one is vertical, second one is horizontal and third is circular. तो इसकी जो शेप है या जो साइज़ है वो डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है अकॉर्डिंग टू ऑर्गेनाइजेशन, ये वेरी होता रहता है। क्योंकि क्या होता है, जो कंपनी होती है किसी का साइज़ छोटा होता है, किसी कंपनी में बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ वर्क करते हैं, तो वो डिपेंड करते हैं कि किस तरह की आपकी फर्म है। अगर आपकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो जाहिर सी बात है कि बहुत ज़्यादा लोग उसके अंदर काम करेंगे। अगर आपके यहाँ कोई प्रोडक्ट बन रहा है तो उसमें प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होगा आपका, परचेज डिपार्टमेंट होगा आपका, है ना, क्वालिटी डिपार्टमेंट होगा, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट हो जाते हैं, तो बहुत सारे पीपल्स वहाँ पर काम करते हैं। वहीं अगर आपका एक छोटा सा ऑफिस है या आपकी ट्रेडिंग कंपनी है या आप सप्लायर हो या कॉरपोरेट ऑफिस में काम कर रहे हो तो उसका साइज़ छोटा होता है। तो ये क्या होता है, चार्ट मतलब फ्लेक्सिबल होता है, तो डिपेंड करता है कंपनी के साइज़ पर कि आपकी कंपनी कितनी बड़ी है। जितने नंबर्स ऑफ एम्प्लॉय आपकी कंपनी में काम करते हैं उसकी पूरी इंफॉर्मेशन इसके अंदर आ जाती है, ठीक है ना। और मैं आपको शो कर रही हूँ एक डायग्राम, देखिए ये एक छोटा सा मैंने एक फॉर्मेट लिया है जिसमें आपको पता चल रहा है कि सबसे पहले इसके मैनेजिंग डायरेक्टर है कंपनी के, जो कंपनी के हेड है, डायरेक्टर है जिसने कंपनी स्टार्ट की है, वो आ गए। उनके नीचे चार लोग काम कर रहे हैं जो कि वो भी डायरेक्टर्स की पोजीशन पर है वो, लेकिन वो अलग अलग डिपार्टमेंट के डायरेक्टर्स हैं, जैसे कि फाइनेंस का है, मार्केटिंग के हो गए, ऑपरेशन के हो गए, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के हो गए। उनके नीचे फिर चार लोग और काम कर रहे हैं जो कि मैनेजर्स पोस्ट पे है, जीएम हो सकते हैं, ठीक है। उनके नीचे फिर उनके एग्जीक्यूटिव्स आ जाते हैं, असिस्टेंट मैनेजर्स आ जाते हैं, टीम लीडर आ जाते हैं। तो इस तरह से क्या है, ऑर्गेनाइजेशन चार्ट बनता है। जितने नंबर्स ऑफ एम्प्लॉय कंपनी के होंगे उसी अकॉर्डिंग वो यहाँ पर डिफाइन हो जाएँगे बाई मतलब उनकी पोजीशन, पोजीशन बाय पोजीशन, ठीक है। तो ये हमारा ऑर्गेनाइजेशन चार्ट था। अब देख लेते हैं कि इसकी जो एडवांटेजेस है वो क्या-क्या होती है, ये क्यों ज़रूरी होता है एक कंपनी के अंदर। तो फर्स्ट है हमारा organization chart can guide the employees to know their rights and responsibilities. Organization chart guide करता है एम्प्लॉयज़ को कि उसकी कंपनी के अंदर क्या-क्या राइट्स है, क्या-क्या उसके हक है, वो क्या डिमांड कर सकता है कंपनी के अंदर अपने लिए, ठीक है, और उसकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है और रोल्स है। आपका सेकंड होता है help in identifying the relationship between subordinate and superiors. जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, हमारे कोवर्कर्स हैं या हमारे सीनियर्स हैं, इससे पता चल जाता है कि उनके बीच की रिलेशनशिप कैसी है, ठीक है, उनमें किसी तरह का कोई भेदभाव, लड़ाई झगड़ा या कोई कन्फ्लिक्ट तो नहीं है, या सब कुछ स्मूथ चल रहा है, वो उसका आइडिया इससे लग जाता है। इसमें क्या होता है, जो इन्फॉर्मेशन का फ्लो होता है वो इजी होता है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि किस डिपार्टमेंट में की कौन-कौन टेक केयर कर रहा है। जैसे कि चार्ट होता है और मुझे किसी तरह का कोई डाउट है या मुझे मतलब मुझे पता करना है कि मुझे कुछ बैलेंस शीट के बारे में जानना है या फिर फाइनेंस से रिलेटेड कोई काम है, तो मुझे क्लियरली पता चल जाता है कि फाइनेंस से रिलेटेड जो पर्सन है वो मिस्टर ए है, तो मुझे उनसे जाकर पूछना है। इसमें किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न नहीं होता, किसी तरह का कोई डाउट नहीं होता। मुझे जिस तरह की भी इंफॉर्मेशन चाहिए मैं चार्ट देखूंगी, अकॉर्डिंगली डिपार्टमेंट में जाके मैं पूछ सकती हूँ, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हमें क्लियर हो जाती है, इसलिए जो इसमें इंफॉर्मेशन का फ्लो है वो इजी होता है। नेक्स्ट है हमारा provide a visual map of the chain of command. Chain of command से मतलब है कि हमारी हमें हमारी जो रिपोर्टिंग है वो किसको है, या हमारा जो रिपोर्टिंग मैनेजर है वो कौन है, हमें अपने जो काम की जो हम काम कर रहे हैं कंपनी के अंदर वो कौन असाइन करेगा और उस वो उसकी जो हम रिपोर्टिंग देंगे काम कंप्लीट होने के बाद वो किसको देंगे, ठीक है। तो इसमें उसका पता चल जाता है, या हमें किसी तरह की कोई लीव लेनी है या काम को लेकर किसी भी तरह का कोई इशू है वो डिस्कस करना है, तो वो हम अपने रिपोर्टिंग मैनेजर से कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट होता है हमारा help managers and new personnel to find out how and where they fit into the organization structure. जो कंपनी के मैनेजर्स होते हैं ये उनकी हेल्प करता है ये पता लगाने में कि जो एम्प्लॉयज़ है वो काम ईजिली कर पा रहे हैं या उन, उनको कोई डिफ़िकल्टी है किसी काम को लेकर। अगर किसी काम जो पर्सन है कोई काम अच्छे से कर पा रहा है तो उसके लिए कोई इशू नहीं, बट अगर किसी के पास ज़्यादा वर्कलोड है तो हमें वो पता लग जाता है मैनेजर्स को कि इसके पास ज़्यादा वर्कलोड है, तो अकॉर्डिंगली उसके नीचे हम कोई एक एम्प्लॉय उसको दे देते हैं या फिर उसके काम को ईजी करने के लिए उसको हम किसी और डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर सकते हैं। तो अकॉर्डिंगली वो मैनेजर वो पता लगा सकते हैं कि किसी तरह का कोई प्रॉब्लम, जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना हो स्टाफ को उसके, ठीक है। ईजी कोऑर्डिनेशन होता है क्योंकि इसमें ये वेरी करता है पोजीशन टू पोजीशन, तो इसमें जो कोऑर्डिनेशन होता है वो ईजी होता है। हम अपनी बात को ऊपर लेवल तक पहुंचा सकते हैं, पहले अपने रिपोर्टिंग मैनेजर को बताओ, वो फिर अपने ऊपर पास ऑन करेगा अपने बॉसेस को, तो उस तरह से इसमें जो कोऑर्डिनेशन होता है वो ईजी होता है। हेल्प करता है ये मैनेजर की वर्कलोड के लिए, जैसे कि मैंने अभी बताया, हेल्प टू मैनेज वर्कलोड, है ना। और इसके अंदर है आपका, इसकी लिमिटेशन देख लेते हैं क्या क्या है। A chart only depicts formal organization relationship whereas informal organization is ignored. इसके अंदर क्या होता है, ओनली जो फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है उसकी ही रिलेशनशिप शो की जाती है, उसका ही स्ट्रक्चर दिया जाता है। इनफॉर्मल जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको यहाँ पर इग्नोर किया जाता है। इसका मतलब यहाँ पर सारा काम सिस्टमेटिक तरीके से होता है, ठीक है ना। और सेकंड होता है an outdated, an outdated chart is almost worthless. जो आउटडेटेड ऑर्गेनाइजेशन चार्ट होता है, अगर उस, अगर वो अप टू डेट है तो ठीक है, अदरवाइज वो वर्थलेस है। क्योंकि होता क्या है, स्पेशली जो बड़ी कंपनीज होती है उसमें हमें क्या है, इसको मेंटेन रखना होता है टाइम टू टाइम। क्योंकि होता क्या है, वहाँ पर लोग अगर किसी ने कंपनी से रिज़ाइन कर दिया, कोई जॉब छोड़कर चला गया है, या किसी एम्प्लॉय को किसी दूसरे डिपार्टमेंट में शिफ्ट कर दिया गया है, या उसकी जो पोजीशन है वो उसकी चेंज कर दी गई है, तो ऐसे टाइम पर क्या होता है, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में पता नहीं लगता है, है ना। छोटी ऑर्गेनाइजेशन में हम ईजिली पता कर सकते हैं किसके साथ क्या हो रहा है, लेकिन जब नंबर्स ऑफ एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा होते हैं तो वहाँ पर ये चार्ट जो है फेल हो जाता है। या तो इसको आप अप टू डेट रखें, अगर आप नहीं रखते हैं तो फिर ये मतलब वर्थलेस है एक तरीके से, ठीक है। तो ये था आज का जो था टॉपिक ऑर्गेनाइजेशन चार्ट। इसमें से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं लाइफ में और अच्छी वीडियो आपको दे सकूं, ठीक है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.